नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में जियो फाइनेंशियल सर्विस स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसके क्वेरी ये आ रहे हैं कि सर क्या इस प्राइस पे मैं बाइंग कर लूं या फिर वेट करूं, ऑलरेडी बाइंग है तो क्या एग्जिट कर लूं या नहीं करूं, ऐसे मल्टीपल क्वेरी आते दिख रहे हैं। तो थोड़ा इन डेप्थ टेक्निकल लेवल्स को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लें। इस समय आपको पता ही होगा कंपनी के ऑपरेशन जो है फुल्ली यूटिलाइज नहीं हुआ है, अभी भी ऑपरेशन जो है कंपनी ऑपरेटिव नहीं हुई है। Mainly insurance, instant loan, digital banking और यूपीआई पेमेंट का कंपनी काम करती है। जब ये स्टॉक 220 पे ट्रेड कर रहा था, मैंने आपको क्यों कहा, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि भाई इसका बिजनेस है ही नहीं, इसको इग्नोर करो, इसको मत लो, ये 20 हो जाएगा, 40 हो जाएगा। लेकिन हमने आपको इजिली कहा 220 के आसपास के प्राइस पे कि ये स्टॉक एक मल्टीबैगर स्टॉक है। भसीन जी ने भी कहा था कि अगर लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो आपने बनाया तो Jio Financial should be must in your portfolio. क्यों? क्योंकि जियो फाइनेंशियल के पीछे एक ऐसा ब्रांड, ऐसा इकोसिस्टम है जिसको लिवरेज करके ये पूरे मार्केट शेयर को खत्म कर सकता है। और वैसे ही हमने देखा आरबीआई ने आईएफएल फाइनेंस, पेटीएम, जेएम फाइनेंशियल जैसे पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए और उसका इनडायरेक्ट बेनिफिटरी, बेनिफिशरी और टेक्निकल ट्रेंड दोनों ही काफी सुपर ट्रेंड जियो फाइनेंशियल के जाते दिखे। इस समय जियो फाइनेंशियल शेयर में डिलीवरी ठीक ठाक दिख रही है, टू लाख फोर्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है और टेक्निकली, टेक्निकली स्टॉक 380 के आसपास के लेवल्स बनाए, वहां से एक ब्रेकडाउन 12-15% तक के 320 तक के हुए। हमने क्या कहा था जब ये 360 पे था कि बिटवीन 300 टू 320 एक मेजर डिमांड जोन है और जब तक 300 के नीचे नहीं जाए मेजर ब्रेकडाउन नहीं दिख सकता है। इस समय अगेन देखेंगे डिमांड स्ट्रांगली इस स्टॉक में दिख रहा है। कुछ पीछे के न्यूज हमने देखे जहां कंपनी सीआईसी यानी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी बनने को लेकर के जो इस समय एनबीएफसी है वहां कंपनी ने आरबीआई में आवेदन करा। ब्लैक रॉक के साथ ज्वाइंट वेंचर 12,000 12,000 करोड़ मिला करके म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में करने जा रही थी। ये सभी न्यूज हमने ऑलरेडी देखा था। टेक्निकली मेरे व्यूज स्ट्रांग हैं। टेक्निकली मिनिमम 340 के लेवल जब तक ब्रेकडाउन नहीं होते हैं स्टॉक वीक नहीं होंगे, बाय ऑन डिप्स की अपॉर्चुनिटी हो सकती है और पोटेंशियली 420, 500 और 700 तक के टारगेट नेक्स्ट 1 टू 2 ईयर के ड्यूरेशन में दिख सकता है। हो सकता है कि 1000 भी टच कर जाए क्योंकि सेंटिमेंटल ट्रेंड काफी स्ट्रांग होता है जो इस समय इस स्टॉक में दिख रहा है। बहुत सारे फंडामेंटल एनालिस्ट जो खुद को बहुत बड़े रिसर्च एनालिस्ट कह रहे थे वो जियो फाइनेंशियल को चूंकि ऑपरेटिंग नहीं है तो बिल्कुल इग्नोर करने को कह रहे थे। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि स्टॉक बाजार एक शौक बाजार भी है।
ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग बिजनेस नहीं होने के कारण इसके जो पीछे के जो इकोसिस्टम है उसको देख करके इस समय इस स्टॉक को प्रीमियम दिया जा रहा है और बिल्कुल ट्रेंड स्ट्रांग है। शॉर्ट करने से बचेंगे, ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो या तो 340 को एसएल ले या 390 420 पे चाहे तो एग्जिट करें। मेरा मानना है कि 700 तक के potential target next 1 year to 1.5 year में दिख सकता है।